Hi friends, I am Ajit. In today's video we will learn prose और poetry को चलो एक सिंपल वे में समझते हैं। लाइक यहाँ देखो, prose जो है वो एक स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है literature का, जहाँ पर क्या होता है, ऑथर जो होता है उसे थॉट्स और फीलिंग्स के साथ क्या करता है, स्पष्ट रूप से क्या करता है, एक्सप्रेस करता है लूसियड वे में, जिसे हम कह सकते हैं, किसके सामने, ऑडियंस के सामने। और उसी तरह poetry जो होता है उसे यूनिक स्टाइल के साथ literature में प्रोड्यूस करते हैं पोएट द्वारा, जिसे यूज़ किया जाता है, जिसके अंदर रिदम और राइम को, ठीक है, टू एक्सप्रेस इंटेंशन, एक्सपीरियंस जो होते हैं ना, यानी पोएट जो होता है उसके थॉट्स और फीलिंग्स और आइडियाज़ को क्या करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं यूनिक स्टाइल में with uses of rhymes and rhythms to make a poems और poetry for express to audience के सामने एक्सप्रेस करते हैं, पोएम्स को बनाते हैं रिदम और राइम्स की यूजेस के साथ। अब यहाँ पर देखो जो prose होता है उसका जो लैंग्वेज होता है वो स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है, यानी सीधा सीधा समझ में आ जाता है हमें। और दूसरी तरफ जो poetry जो होती है ना, वो क्या होती है, एक्सपेंसिव होती है, डेकोरेटेड होती है, विथ एडिड फ्लेवर उसके अंदर मिलता है, लाइक बटरिंग किया जाता है किसके साथ, मक्खन मस्के के साथ पोएम बनाया जाता है, poetry बनाई जाती है, ठीक है। prose का जो नेचर होता है वो प्रैग्मेटिक होता है, यानी सच्चाई से भरा हुआ होता है। कहानी जो होती है, जो स्टोरी होती है वो रियल लगती है, वास्तविक लगती है। जो लाइंस होती है, वो जो लिखी हुई लाइंस होती है prose में, उसका रियल क्या होता है, मीनिंग निकल रहा होता है, अर्थ निकलता है। और दूसरी तरफ जो poetry में जो नेचर होता है ना, वो इमेजिनेटिव होता है, काल्पनिक होती है और आसानी से क्या होता है, समझ में नहीं आती है। जो लाइंस होती है वो बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट होती है, आसानी से समझ में नहीं आती है, तो उसे हम poetry कहते हैं। नेक्स्ट है prose में जो एसेंस होता है ना, मैसेज और इन्फॉर्मेशन से भरा होता है, यानी क्या होता है कि किसी के बारे में इन्फॉर्मेशन जो होता है ना वो प्रोड्यूस करता है। Like Ramesh is good boy, Ramesh knows what is the meaning of silence, यानी रमेश जानता है कि साइलेंस का मतलब क्या है और रमेश एक अच्छा लड़का है। तो ये क्या है, एक इन्फॉर्मेशन बता रहे हैं, तो वो prose क्या करता है, इन्हेंस करता है मैसेज और इन्फॉर्मेशन को स्प्रेड करता है। और उसी तरह poetry में एसेंस जो होती है वो कैसे होती है, वो एक्सपीरियंस प्रेजेंट करता है, लाइफ एक्सपीरियंस होते हैं, आइडियाज़ जो होती है, सब मोमेंट्स जो होते हैं, फीलिंग्स को क्या करते हैं, एक्सप्रेस किया जाता है ऑडियंस के सामने, तो उसे हम poetry कहते हैं। Purpose of prose, like to provide information to convey a message, यानी इंफॉर्मेशन और मैसेज को कन्वे करने के लिए prose का यूज़ किया जाता है। और पर्पस ऑफ poetry में, और दूसरी तरफ पर्पस ऑफ poetry में, यानी poetry में खुशी और दुख और एम्यूज़ यानी आश्चर्यचकित हो जाना, उन सब चीज़ों को क्या करते हैं, poetry में दिखाया जाता है। नेक्स्ट है आइडियाज़, लाइक prose में जो आइडियाज़ होते हैं सेंटेंस में मिलते हैं और उसी तरह अरेंज किए जाते हैं पैराग्राफ के साथ, ठीक है। और दूसरी तरफ poetry में क्या देखते हैं, आइडियाज़ जो मिलते हैं वो मिलते हैं लाइंस के साथ, स्टैंजा के साथ अरेंज किए जाते हैं सीक्वेंस में, ठीक है, हाफ सेंटेंस में, तो उसे हम poetry कहते हैं।
Line break in prose, prose में यानी जो लाइंस होती है वो कैसी होती है, उसका अर्थ जो होता है ना वो सीधी सीधी निकल कर आती है, यानी उसके अंदर लाइंस ब्रेक नहीं मिलती हमें। और दूसरी तरफ जो poetry होती है ना वो हाफ सेंटेंस की होती है, टूटी फूटी होती है और जो आसानी से समझ में नहीं आती, डिफिकल्ट होती है, यानी उसमें लाइंस हमें ब्रेक्स मिलती है, ठीक है। पैराफ्रेजिंग का मतलब होता है अगर कोई prose को दूसरे तीसरे लैंग्वेज में कन्वर्ट करने की कोशिश करें तो वो पॉसिबल होता है, तो उसी चीज़ को हम पैराफ्रेजिंग कहते हैं, ठीक है। आसानी से उसका अर्थ निकलता है prose का और इसी वजह से कोई भी उसे कन्वर्ट कर सकता है अपने लैंग्वेज में। दूसरी तरफ है poetry में एग्जैक्ट पैराफ्रेजिंग जो होता है ना वो पॉसिबल नहीं होता, ठीक है, इम्पॉसिबल होता है क्योंकि सेंटेंस होते हैं, हाफ सेंटेंस होते हैं, लाइंस जो होती है वो स्टेंजा में होते हैं, राइम्स हमें मिलते हैं, ठीक है, जिसे समझना डिफिकल्ट होता है, ठीक है। तो ये था डेफिनेशन ऑफ prose और poetry के पूरे literature में।